तो फाइनली गाईज आपके सामने मिला दिया हूँ दा माइस्ट्रो एज वन ट्रेंटी फाइफ हीरो की तरब से दोस्तों इसका फुल हिंदी रिवीव होने वाला है तो आप वीडियो को वन तक देखिएगा और प्लीज जो मेरे चैनल पे भी नहीं है तो मेरे चैनल को सब् कर ले डेले न्यू बाइक क्शने के लिए जहां पर आपको मिलता है डेले न्यूव वीडियो तो दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक करें और प्लीज कमेंट करना ना भूलने कि आपको इसका फ्रेंट का व कैसा लगा दोस्तों इसमें आपको कई सारे वेरियंट आते हैं तो ये वाला आपके सामने बेस वेरियंट है और इसके ऑन रोड प्राइस की बात करें तो 86,009 रूपीज है ऑन रोड और बात करें हम इसके टॉप मोडल की जो हीरो कनेक्ट आता है उसका आपको 1,02,000 यहाँ आउन रोड देखने को मेंगा मव में तो दोस्तों यह वाला कलार आप देख रहे हैं भी पर्ल, सिल्वर, वाइट और काफी अच्छे हैं आपे बॉडी ग्राफिक्स यूज किया गया है काफी इसमें नयने चेंज किये गया है तो गाइस प्लीज वीडियो अं तक को मिलेगी 125 सेक्शन में तो दोस्तों कुछ ऐसा है आप इसका आपको बॉडी ग्राफिक्स देखने को मिलेगा नए नए आपको DRLS आइड किये गये हैं आपको और यह वाला कलार आप देख रहे हैं परल, सिल्वर, वाइट और काफी अच्छा देखने में लगता है कंपन और लो फ्यूल इंडिकेटर और यहां पर डिश्टली फ्यूल गॉस्पी देखने को मिल रहा है आपको और दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं ओडो मिटर यहां पर ट्रिप मिटर देखने को मिलेगा और डिश्टल क्लॉक देखने को मिल रहा है दोस्तों और इसमें आ यहां पे engine का जो भी नया status है वो आपको देखने को मिलेगा और दोस्तों यहां पे आपको hero की basin देखने को मिल रही है बात करें इसके right handlebar की तो यहां पे i3s यहां पे add किया गया है दोस्तों और यहां पे आपको engine का start button देखने को मिलेगा दोस्तों कुछ ऐसा है आपको यहां पे setup देखने को मिल जाएगा इसमें आपको optional charger भी दिया गया है जिसको आप अलग से लगवा पाएंगे और दोस्तों यहां पे आपको 3 kg तक इसका weight आप उठा सकते हैं जो इसका यहां पे दिया है और दोस्तों बात करें इसके left handle बार की तो इसमें आपको high beam, low beam, turn indicators और horn के बटन देखने को मिलेंगे दोस्तों दोस्तों फ्रंट से लुक कुछ ऐसा है आप देख रहे हैं दोस्तों यहां पे जो fiber का मढगार्ड है वहां पे आपको graphics काफी अच्छी दी गई है फ्रंट में आप यहां पे setup कुछ ऐसा देख सकते हैं 125 की graphics यहां पे new new add की गई है और hero की यहां पी basing देख पाएंगे 3D और फ्रंट में दोस्तों यहां पे आपको LED का setup देखने को मिल रहा है और काफी अच्छा देखने में लगता है और look काफी अच्छा provide कर रहा है और बात करें हम इसके indicators की तो यहां पे आपको bulb के indicator देखने को मिल जाएंगे और दोस्तों बात करें हम इसके और features के बारे में तो इसमें आपको front में आपको 130 mm का drum brakes दिया गया है 12 इंच के tire दिये गया है 90 by 90 सेक्षन के और जो alloy tubless tire दिये गया है दोस्तों और बात करें हम इसके suspension के बारे में तो telescopic hydraulic suspension दिया गया है दोस्तों ये देख रहे हैं आप इसका under seat storage और कुछ ऐसे यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा इसमें आपको mirrors यहाँ पे इस box में दिये गया है और यहाँ पे आपको book दिया गया होगा और बात करें हम इसके और features के बारे में तो इसमें आप optional charger भी लगवा सकते हैं दोस्तों और तो front में दिया गया है और दोस्तों बात करें हम इसके पीछे के tires के बारे में तो पीछे आपको 130 mm के drum brakes दिये गया है 10 इंच के आपे tires से 90 by 100 के और बात करें हम इसके suspension की तो unit swing with spring loaded hydraulic damper दिया गया है दोस्तों दोस्तों बात करें हम इसके power and performance के बारे में तो इसमें आपको 124.6 CC का single cylinder air cool fuel injected engine दिया गया है जो आटोमेटिंग air shifting technology से आता है और दोस्तों बात करें हम इसके power producing की तो 9 BHP का power produce करता इसका engine at 7000 rpm और maximum torque इसमें आपको 10.4 at 5500 देखने को मिलेगा दोस्तों बात करें हम इसके transmission की तो आटोमेटिक दिया गया है और transmission type इसमें आपको CVT देखने को मिलेगी दोस्तों बड़े हम इसके dimension and chichis के बारे में तो chichis में आपको underbone type देखने को मिलेगा और जो इसका जो base variant है इसका आपको weight देखने को मिलेगा 111 kg का और जो इसका top variant है connected model है वो आपको 121 kg का देखने को मिलेगा दोस्तों इस scooter का overall length आपको 1843 mm का है और width आपको 715 mm का देखने को मिलेगा और height आपको 1188 mm का देखने को मिलेगा और दोस्तो बात करें हम इसके ground clearance की तो 155 mm का इसका base variant का ground clearance दिया गया है और seat height आपको 775 mm की देखने को मिलेगी तो दोस्तो यहाँ पे special thank to राजपूत हीरो माउ जिन्होंने वीडियो बनाने का मौका दिया और दोस्तो कोई भी query होगी तो मैं उनका number और address में ब्लेद दूँगा आप वहाँ पे जाके check out कर सकते हैं और इस बाइक को purchase कर सकते हैं दोस्तो यह तो था हमारा छोटा सा hero maestro age 125 का base variant का यहाँ पे review और इसका top connected variant का जल्थी review में लाने वाला हूँ तो आप मेरे चैनल को like share and subscribe करना भूले और दोस्तो प्लीज कमेंट करना ना भूले कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और दोस्तो यहाँ पे आप देख सेकते हैं इसका exhaust यहाँ पे काफी अच्छा दिया गया है और दोस्तो पीछे आपको यहाँ पे LED के lights देखने को मिलेग नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई जैहिंद वंदे मातरम